PG welcome, see you in PG point. So देखिए आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 <coughs> यानी <coughs> इससे पहले जो मैंने आपको आरटीई एक्ट पढ़ाया है ना, वही है ये। बस यहाँ पर क्या है कि मैं आपको चैप्टर वाइज में पूरा पढ़ा दूँगी, मतलब कुल मिला के आप ऐसे समझ लो कि ये जो आपका आज का सेशन रहने वाला है ये डिटेल्ड सेशन रहने वाला है। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, और यदि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ना चाहते हैं तो आप PG Point सर्च कर सकते हैं, ये आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम का भी, इंस्टाग्राम का भी, और साथ में आपको शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य और मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य और Mcqs के बहुत सारे सेशंस मिल जाएँगे आपको, है ना। तो वहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस डेली कर सकते हैं। और बाकी एक क्लास आपकी शाम को शाम चार बजे, एक क्लास आपकी शाम को छः बजे नियमित रूप से चल रही है, है ना। तो रोज़ आइए क्लास में और आराम से क्लास करिए, ठीक है। तो इसी के साथ में आज शुरू करते हैं अपना आरटीई एक्ट 2009, ठीक है। अब बढ़िया से अगर आपको सेशन आप शुरू करने जा रहे हैं तो एक बार क्या करो, फटाफट से जाओ और लाइक कर दो, और जो भी आपके मित्र हों, जो भी आपके साथी सहपाठी हों, उनको शेयर कर दो, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को चैनल सब्सक्राइब करवाना है आपको, क्योंकि ये आपके लिए एक टास्क है, आपके लिए कहते नहीं है एक वो है कि आपको 24 फेब तक टेन के subscriber at any how complete कराने। टास्क में आपको बस 2500 सब्सक्राइबर्स बढ़ाने। अगर एक बच्चा 10 सब्सक्राइबर भी बढ़ा दे तो यानी 250 बच्चे जो हैं वो मिला करके ढाई हज़ार सब्सक्राइबर कर सकते हैं। तो ये बहुत आसान भी है और बहुत कठिन भी है, क्योंकि हर आदमी क्या सोचता है कि इन अरे वो करेगा, अरे वो करेगी, अरे वो कर देगा, है ना। तो अगर आप कहते नहीं बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो आप अपनी जिम्मेदारी समझिए और बहुत सारे सब्सक्राइबर्स आपको करवाने हैं। पहले टेन के का टारगेट है आज इस बार, और अगर ऐसा हुआ तो बहुत अच्छा कुछ होने वाला है, आप ऐसे समझ लो, है ना। अब देखिए परिचय की यदि बात करूँ, इंट्रोडक्शन की, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 में यह वर्णित है कि राज्य संविधान के लागू होने के 10 वर्षों के अंदर इसे 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की व्यवस्था करेगा, है ना। इसके बाद सभी राज्यों ने इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अपने अपने स्तर से प्रयास शुरू कर दिए। उसके बाद जब दिसंबर 2002 में केंद्र सरकार ने संविधान में छियासीवां संविधान संशोधन करके अनुच्छेद 21 जोड़ दिया, जिसमें क्या कहा गया था, तो जिसमें कहा गया था द स्टेट, क्या कहा गया था कि the state shall provide free and compulsory education to all the children of the age of 6 to 14 years in a manner as the state may be law determined. साथ ही भाग 4 का में मूल कर्तव्यों में एक नया मूल कर्तव्य इक्यावन टा जोड़ा, जिसमें क्या कहा गया कि माता पिता या संरक्षक 6 से 14 वर्ष की आयु वाले अपने बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा का अवसर प्रदान करें। उपरोक्त धारा के प्रकाश में केंद्र सरकार द्वारा आगे चलकर 2009 में बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पास किया गया। इस अधिनियम को ही शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 कहते हैं।
इसके अनुसार क्या है कि निश्चित आयु वर्ग के बालकों को कक्षा एक से आठ तक की निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। सरकार ने अप्रैल 2010 में इसे कानूनी रूप से लागू कर दिया था। आगे बात समझ में नहीं आई तो चलो ऐसे समझाते हैं आपको स्टाइल में थोड़ा सा क्या कि भाई जो आपको बस याद रखना है, पहला छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क यानी कि विदाउट फीस। देखो फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन, जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं देखिए आप वहाँ पे क्या फीस पड़ती है, नहीं पड़ती है, तो निःशुल्क और अनिवार्य, मतलब ऐसा नहीं है कि फ्री एजुकेशन है तो मनाया पढ़ रहे हैं मनाया नहीं पढ़ रहे, अनिवार्य रूप से ये चीज़ें लागू की गई है ना। अब एक प्रश्न पूछा जाता है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ, तो आपको आंसर क्या करना होगा, वहां पे सन 2009, 2010, 2011, 2008, चार ऑप्शन हो सकते हैं इस तरीके के हों, तो तब आप 2009 नहीं करेंगे, 2010 करेंगे, क्योंकि इस कानून के रूप में जब लागू किया गया था तो 2010 था आंसर, ठीक है। आई गई बात समझ में? तो ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है इस बात को, ठीक है। क्या है अधिनियम, अब समझो इसमें अधिनियम में क्या-क्या बातें बताई गई, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब हम ये टॉपिक आपको नहीं पढ़ाएंगे, ये टॉपिक अब आपको रट जाना चाहिए कि किस अनु, अब फटाफट से चलो बताओ किस अनुच्छेद में कहा गया है कि, फटाफट से बताओ आंसर, कि छः से चौदह वर्ष के बालकों के लिए अनिवार्य तथा निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है, किस अनुच्छेद के तहत कहा गई, कही गई है ये बात, फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताओ कमेंट करके। अब देखो छः से चौदह साल की उम्र के प्रत्येक बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है, किसकी बात हो रही है ये, तो आरटीई एक्ट 2009 के तहत में ये सारी बातें कही गई हैं कि संविधान के छियासवें संविधान द्वारा शिक्षा के अधिकार को प्रभावी बनाया गया है। यस, तो जो बच्चे कह रहे हैं अनुच्छेद 45, उन सभी का एकदम सही हो जाएगा। तीसरा पॉइंट क्या कहा गया, सरकारी स्कूल सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराएंगे और स्कूलों का प्रबंधन स्कूल प्रबंधन समितियों यानी एसएमसी द्वारा किया जाएगा। निजी स्कूल न्यूनतम 25% बच्चों को बिना किसी शुल्क के नामांकित करेंगे। गुणवत्ता समेत प्रारंभिक शिक्षा के सभी पहलुओं पर निगरानी के लिए राष्ट्रीय आयोग बनाया जाएगा। अब देखो हुआ क्या कि जो आपके गवर्नमेंट स्कूल है उसमें तो सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट हो गया, जो आपके प्राइवेट स्कूल है उसमें बोला गया 25% जो आपके स्टूडेंट्स होंगे उनको आप आरक्षण प्रदान करेंगे, ठीक है। उसके लिए खैर ऐसा हो या ना हो ये एक बात की बात है, लेकिन ऐसा कहा गया है, ठीक है। उसके बाद में और ये समय समय पर जांच होगी, जैसे कार्य बताया गया है, है ना, जैसे संशोधन के तहत ये निर्णय लिया गया है वैसे कार्य सारे हो रहे हैं कि नहीं टाइम टू टाइम, इसके लिए एक राष्ट्रीय आयोग भी बनाया गया, ठीक। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के उद्देश्य क्या थे, व्हाट इज द गोल, और we can say that what is the aim of this रूल। तो समझो बात को, क्या उद्देश्य थे। पहला, पहला उद्देश्य था कि आर्थिक रूप, मतलब जो, जो फैमिली ऐसी होती है ना कि जिनके पास कुल मिला के वो ऐसे समझ लो कि वो अपना घर का खर्च उठा लेते हैं, तो यही एक बहुत बड़ी बात हो जाती है, है ना। तो ऐसे बच्चों के लिए, ऐसे परिवार के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान कर शिक्षित करना सबसे पहला उद्देश्य था कि पूरे सब बच्चे को, बच्चों को शिक्षित बनाना है। देश में जब सब पढ़ेंगे तभी कहते नहीं पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। फिर देखो, प्राथमिक शिक्षा को सर्वसुलभ बनाना तथा इसका सार्वभौमिकरण करना, यानी यूनिवर्सलाइजेशन करना, यानी हर बच्चा पढ़े। देश में छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को बुनियादी शिक्षा देना कि भाई एटलीस्ट एक से कक्षा एक से आठ तक की बात की गई थी, तो कम बुनियादी शिक्षा, बुनियादी शिक्षा का मतलब ऐसे समझ लो काका गागा वन टू थ्री, इतना तो बच्चा सीख ही जाए कम से कम, कुछ जो बुनियादी लेवल की चीज़ है। फर्स्ट टू एट की एजुकेशन आप समझ जाओ ना, कोई बहुत ज़्यादा कंटेंट, बहुत ज़्यादा सिलेबस नहीं होता उनका। हम्म, तो देश, अब देखो बालकों की शिक्षा के प्रति रुचि को बढ़ावा देना, फिर उसके बाद में बालिकाओं की शिक्षा पर विशेष ध्यान देना, है ना, खासकर वुमेन्स एजुकेशन यानी गर्ल्स, बालिकाओं मतलब गर्ल्स एजुकेशन पे विशेष ध्यान देना, ठीक है। क्योंकि लड़कियां क्या होती हैं भाई, लड़कियां एक समय के बाद में आ, क्या करते हैं कि उनको भेजते नहीं है पढ़ने के लिए। अब थोड़ा सा अगर मैं आ, प्राचीन काल की तरफ बात करूं या आज के भी एक गांव में बहुत ऐसी मेंटालिटी है। एक समय आपको मैं थोड़ा सा ऐसे बता देती हूँ, भाई अब आप लोग बीएड कर रहे हैं, कोई छोटे नन्हे बालक तो है नहीं, आपको हर विषय में जानकारी होगी, है ना। और तो इसी को समझते हुए मैं आपसे आज एक चीज़ बताना चाहते हैं कि आखिर बालिकाओं की शिक्षा पे रोक कब से लग जाती थी, या बालिकाओं को शिक्षा के लिए स्कूल भेजना बंद कर दिया जाता था उस समय में जब वो, जब उनकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स स्टार्ट हो जाती थी, है ना। तो जब वो बच्चियां पीरियड्स होने लगती थी तो ऐसा मानते थे कि अब ये लड़कियां बड़ी हो गई हैं और अगर इनके साथ ऐसा कुछ हुआ तो मतलब ये बहुत अछूत माना जाती थी ये सब चीज़ें, तो इसलिए उनकी एजुकेशन पे क्या होती थी, रोक लग जाती थी। और हालांकि आज भी कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें हैं, तो बालिकाओं की शिक्षा पर इन्होंने विशेष ध्यान दिया। इसके तहत देश में शिक्षा के स्तर को भी सुधारना था इनको। उसके बाद में ग्रामीण क्षेत्रों तक शिक्षा का प्रसार प्रसार करना था, उन क्षेत्रों में विद्यालय स्थापित कर शिक्षा पहुंचाना जहां अभी तक शिक्षा का प्रसार नहीं हो सका। बालकों को निःशुल्क पाठ्यपुस्तकें, यूनिफॉर्म तथा छात्रवृत्ति प्रदान करने को भी शिक्षा को बढ़ावा देना था। मतलब क्या था, स्कॉलरशिप दी जाती थी, मतलब पढ़ो भी, पैसे भी ले लो भैया, खाना भी ले लो मिड डे मील के तहत, लेकिन कुल मिला के पढ़ो, तब भी बच्चे पढ़ते नहीं है, तब भी बच्चे उसको क्या करते हैं, हल्के में ले लेते हैं ना, कि पहले इतनी मान्यता नहीं थी, समझो इतने एफेक्ट, इतने एफर्ट्स गवर्नमेंट ने लगाए आपके लिए, तो ये बहुत बड़ी बात है। देखिए टीचर्स तो सैलरी ले गए भाई, आप गवर्नमेंट जॉब करेंगे आपको तो सैलरी देंगे ही ना गवर्नमेंट, और उसके बाद में बच्चों से फीस तो लेके दे नहीं रही है, वो कहाँ से दे रही है, अपने पास है। तो देश का एक सिस्टम है पूरा, तो इसको मेंटेन किया गया, तो अपने यहाँ के एजुकेशन लेवल को बढ़ाना है। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, क्योंकि अपने कंट्री को क्या बनाना है हम लोगों को, डेवलप्ड कंट्री बनाना है, इसलिए ये सब चीज़ें की गई।
अब देखिए, अब जो हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं वो है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के प्रमुख प्रावधान क्या रहे। तो सुनो मेरी बात, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। तो मेरे साथ में सिर्फ ध्यान से सुनते चलो, अगर मन हो ना तो हम देख तो रहे नहीं कोई आपको, तो ये लाइव चैट का ऑप्शन यहाँ से क्रॉस कर दो और देखो इस जगह पे एक लाइक का सेशन हो, वो होगा थंब, वहाँ से उसको लाइक कर दो और इसको बंद ही रहने दो, ठीक है। चुपचाप ऐसे फ़ोन रखो एकदम हॉरिजॉन्टल स्क्रीन ऐसे करके, ये नहीं कि ऐसे क्लास देख रहे हो, आधे में क्लास चल रही है और नीचे बढ़िया स्क्रॉलिंग चल रही है, ऐसे क्लास नहीं देखनी है आपको मेरी। कैसे क्लास देखनी है आपको बोलो, कैसे देखनी है? ऐसे फ़ोन रख करके पूरी स्क्रीन में क्लास सिर्फ देखो, कमेंट सेक्शन नहीं चलेंगे आपके, ठीक है। तो ऐसे क्लास करनी है आपको। अब सुनो ध्यान से, एक बार सेशन को लाइक कर दो, फिर बताते हैं बहुत अल्टीमेट अल्टीमेट बातें आज। बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में कुछ प्रमुख प्रावधान थे आपके, वो क्या थे? सबसे पहले निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, यानी कि जो सबसे ज़्यादा कहते नहीं है कि किसी भी आ, का कोर, कोर आपने सुना है ना, जैसे कोर स्टडी बोलते हैं, या इस अधिनियम की जो कोर बात थी, जो मेन बात थी, जो अल्टीमेट बात थी, वो यही थी कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क यानी फ्री ऑफ कॉस्ट और अनिवार्य यानी कंपलसरी एजुकेशन, प्राथमिक शिक्षा पूरी कराने का करने का अधिकार होगा। वंचित बालकों की पूर्ण शिक्षा, यानी छह वर्ष की उम्र में ना प्रवेश लेने के बाद भी अपनी उम्र के अनुसार कक्षा में प्रवेश लेता है और चौदह वर्ष तक की आयु में उसकी शिक्षा पूरी नहीं हो पाती है तो भी उसकी प्राथमिक शिक्षा पूरी होने तक उसे निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। कहने का मतलब है जैसे बच्चा मान लो हो गया दस साल का, अब वो चाहता है एडमिशन लेना, ठीक है, तो उसको एडमिशन मिल जाएगा और जब तक उसकी प्रारंभिक शिक्षा पूरी नहीं हो जाती है, मतलब प्राथमिक शिक्षा पूरी नहीं हो जाती है, तब तक वो निःशुल्क ही रहेगी। आई बात समझ? फिर देखो विद्यालय परिवर्तन का अधिकार, यदि कोई बालक किसी भी कारणवश अपना विद्यालय परिवर्तन करना चाहता है तो उसे विद्यालय परिवर्तन, जैसे आप देखते नहीं हो अदर जैसे कहीं फैमिली छोड़ के जा रहे हैं ना, या किसी के पापा मम्मा का ट्रांसफ़र हुआ तो टीसी बनवा के अलग स्कूल में एडमिशन लेते हैं। उसके बाद में केंद्र तथा राज्य सरकार का संयुक्त उत्तरदायित्व, और इसमें जो भी खर्च होता है वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक का होता है, नहीं, इसमें केंद्र सरकार का भी होता है, है ना, और साथ साथ में जो आपकी राज्य सरकार है इनका भी होता है। फिर देखो प्रांतीय सरकारों तथा स्थानीय संस्थाओं को विद्यालय स्थापना का अधिकार होता है। अधिनियम के लागू होने के तीन सालों के अंदर राज्य सरकारें तथा स्थानीय संस्थाओं को ऐसे क्षेत्र में स्कूल स्थापित करने होंगे जहां पर स्कूल नहीं है, वहां पर स्कूल बनवाए गए, है ना। उसके बाद में देखिए प्रांतीय सरकारों के कर्तव्य क्या रहे। प्रांतीय सरकारें निश्चित आयु वर्ग के सभी बालकों के लिए प्रवेश तथा नियमित उपस्थिति सुनिश्चित करेंगी, साथ ही स्कूल भवन, अध्यापक और अध्यापन सामग्री की भी व्यवस्था करेंगी। स्थानीय संस्थाओं के कर्तव्य क्या थे, उनकी ड्यूटीज क्या थी, तो ये थी कि राज्य सरकार के लिए बनाए गए सभी नियमों का पालन करेंगी। विद्यालय का दायित्व क्या था, देखो ये भी बताया गया विद्यालयों का दायित्व में था कि 25% जो उनकी सीट होंगी वो क्या होंगी, आरक्षित होंगी। जैसे एक क्लास में अगर 100 बच्चे हैं तो 100 में जो 25 बच्चे होंगे वो क्या होंगे, रिजर्व्ड होंगे, अर्थात वो फ्री ऑफ कॉस्ट उनको एजुकेशन दी जाएगी। माता पिता के कर्तव्य, माता पिता का भी कर्तव्य बताया गया कि वह अपने छात्रों को स्कूल में अनिवार्य रूप से शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रवेश दिलाएँगे। मतलब बच्चों का प्रॉपर एडमिशन कराएँगे, उनको स्कूल भेजने की ज़िम्मेदारी किसकी होगी? भाई अब टीचर घर से बच्चे को सो रहा हो, उसको उठाकर तो लाएगा नहीं, चलो बेटा पढ़ो चल के। तो ये ये नैतिक कर्तव्य किसका है बच्चे को स्कूल भेजने का कि बेटा उठो और पढ़ाई करने के लिए क्या चलो, है ना। उसके बाद में देखिए शुल्क, शुल्क कोई भी विद्यालय अभिभावकों से किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं ले सकता है। खैर अब ले लेते हैं कुछ पे तो वो तो प्राइवेट स्कूल की बातें हो गई। अब अनिवार्य प्रवेश का मतलब क्या होता है कि कोई भी विद्यालय जन्म प्रमाण पत्र के अभाव में बालक को प्रवेश देने से मना नहीं कर सकता है कि भाई अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो मैं बच्चे को एडमिशन नहीं दूँगा या नहीं दूँगी, ऐसा नहीं हो सकता है, है ना। प्रवेश तिथि समाप्त हो जाने के बाद भी बालक को प्रवेश देने से मना नहीं किया जाएगा। देखो ये तक छूट दी गई है कि जैसे एक होती नहीं last date of admission is first January फलाना फलाना, तो अगर मान लो ये लास्ट डेट निकल गई है तो किसी कारणवश वो एडमिशन नहीं ले पाया बच्चा, फिर भी आपको उसे प्रवेश देना होगा, ठीक है। दंड की व्यवस्था, यानी किसी भी बालक को शारीरिक या मानसिक दंड देना कानूनन अपराध है और विद्यालय में इसका प्रयोग न किया जाए। समझ आई गई बात? ये समझ लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आज गांठ बाँध लो, रट लो, आप इरिटेट हो जाओ, टीचर हो करके कुछ भी हो जाओ, लेकिन आप बच्चे को कतई कोई भी शारीरिक या मानसिक दंड नहीं दे सकते हैं। यह एक कानूनी अपराध है और विद्यालय में तो कतई इसका प्रयोग करना ही नहीं है। इसीलिए आप देखते हो हम कभी आपको मारते नहीं मारते, कभी आपको शारीरिक कुछ करते नहीं करते, मानसिक दंड देते नहीं देते, क्या करते हैं लंका लगाते हैं। तो लंका लगाना ना तो शारीरिक दंड के अंतर्गत आएगा ना मानसिक दंड के अंतर्गत आएगा, है ना। बी स्मार्ट, मेरी तरह बनो एकदम। अब देखो अनुत्तीर्ण होना क्या कि किसी भी बच्चों को कक्षा में अनुत्तीर्ण नहीं किया जाएगा और ना ही स्कूल से निष्कासित किया जाएगा। यानी कि ना तो बच्चे को आप फेल कर सकते हो, बच्चा ना हो गया कुल मिलाकर राजा वाली फीलिंग आ रही होगी उसको, है ना। क्या कि ना तो आप फेल, ना तो आप बच्चे को फेल कर सकते हैं और ना ही आप उसको क्या कर सकते हैं, गेट आउट अर्थात निष्कासित कर सकते हैं। क्या कि बच्चा कोई शैतानी करे आप उसको जो है रिजाइन लेटर पकड़ो और भेज दो, नहीं ऐसा नहीं कर सकते। मान्यता क्या है कि कोई भी स्कूल जिसमें मान्यता ना ली हो चलाया नहीं जा सकता। मान्यता उन्हीं स्कूलों को दी जाएगी जो मान्यता संबंधी नियम पूरे करेंगे। जैसे आप देख लो ना, बहुत से स्कूल होते हैं वो क्या होते हैं, एफिलेटेड होते हैं कि भाई चला स्कूल रहे हैं लेकिन जो वो आपको मार्कशीट देंगे वो दूसरे स्कूल से लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास खुद की मान्यता तो होती नहीं। अब खुद की मान्यता मैम क्यों नहीं होती? भाई मान्यता लेने के लिए भी बहुत सारे एफर्ट्स करने होते हैं। जैसे मान लो आपको कक्षा दस की मान्यता लेनी है तो कक्षा दस के लिए आपके पास उतनी बड़ी पूरे स्कूल होनी चाहिए, उतने टीचर्स होने चाहिए, स्टाफ होना चाहिए, कंप्यूटर लैब, फिजिक फिजिक्स की लैब, केमिस्ट्री की लैब, सारी लैब प्रॉपर होनी चाहिए, लैब में ऑपरेटर होने चाहिए, है ना, सब कुछ वेल एंड मेंटेन होना चाहिए, तब कहीं जा कर के मान्यता मिलती है। तो इसलिए अब सब स्कूलों को मान्यता नहीं मिलती और यदि मान्यता प्राप्त नहीं है कोई स्कूल तो वो स्कूल चलाया नहीं जा सकता है, एक तरीके का गैरकानूनी काम है। प्रबंधन समिति क्या है कि सभी निजी स्कूल प्रबंधन समिति का गठन करेंगे। इस समिति में जनप्रतिनिधि, अध्यापक तथा अभिभावकों की ही सहभागिता होगी। अध्यापक क्या है, केंद्र सरकार अध्यापक की नियुक्ति के मानक, न्यूनतम योग्यता तथा सेवा शर्तों को निर्धारण करेंगी। उसके बाद में अध्यापक के कर्तव्य क्या है? तो सुन लो अध्यापकों मेरे क्लास के प्यारे प्यारे, क्या कि अध्यापक का कर्तव्य है कि वह अपना कार्य पूरी निष्ठा से करे। करो वादा कि मैम हम अपना कार्य पूरी निष्ठा से करेंगे। समय से स्कूल आए, ये नहीं कि नौ बजे रात चपरासी से व्यवहार बनवा लिए, साढ़े नौ पहुँच गए, अरे दादा दादा करके चले गए। बेटा बायोमेट्रिक है, अगर लेट तो उस दिन आपकी एबसेंट लग जाएगी, आपकी सैलरी कट जाएगी, समझ गए बात। पाठ्यक्रम पूरा करें टाइम पे, ये नहीं कि बतिया रहे हैं बढ़िया पूरा, है ना, साल भर स्वेटर बिन रहे हैं, मोबाइल में रील्स देख रहे हैं, जब टाइम आए तो बच्चे का सिलेबस ही नहीं कंप्लीट है, ये नहीं करना है आपको। आवश्यकता अनुसार शिक्षण विधियों का उपयोग करें तथा समय समय पर अध्यापक अभिभावक बैठक का आयोजन करें। अर्थात शिक्षण विधियाँ आपको पढ़ाई है ना मैंने, है ना, तो बहुत सारी विधियाँ होती हैं बच्चों को स्पीच के माध्यम से सिखाना, बच्चों को कहीं ज़ू ले जाना, कहीं कुछ करवाना, एक्टिविटीज़ के माध्यम से आप बच्चों को एक्टिव बना सकते हैं। और टीचर पेरेंट्स टीचर मीटिंग का आयोजन भी टाइम टाइम पर करना है। छात्रों की संख्या चालीस बालकों पर एक शिक्षक की नियुक्ति तो होनी ही चाहिए। कोई भी अध्यापक प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता है, ये मत सोचना कि बस गवर्नमेंट जॉब लग जाए, एक कोचिंग खोल लेंगे आराम से और तो दो चार ट्यूशन पढ़ा लेंगे तो बढ़िया आराम से बढ़िया सैलरी, बढ़िया अपने पैसे निकालेंगे। ये आप नहीं कर सकते हैं, कोई भी अध्यापक प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता है। आई बात समझ? पाठ्यक्रम में क्या बताया गया कि पाठ्यक्रम का निर्माण इस प्रकार किया जाए जिससे बालक का सर्वांगीण विकास हो। ठीक है, मतलब ऐसे ऐसा आपका जो सिलेबस होना चाहिए जिससे बच्चे का पूर्ण रूप से विकास हो। ठीक, अब देखिए जरा मूल्यांकन के लिए क्या बनाया बताया गया कि मूल्यांकन की प्रक्रिया में सुधार किया जाए, इसे व्यापक बनाया जाए, परीक्षा शैक्षिक सत्र के अंत में बालकों की परीक्षा ली जाए, शिक्षा पूरी करने वाले बालकों को प्रमाण पत्र भी दिया जाए, जिसे आप रिपोर्ट कार्ड कहते हो ना, रिपोर्ट कार्ड बना के बढ़िया बच्चों को दिया जाए। राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन, केंद्र सरकार इस अधिनियम को प्रभावी ढंग से लागू करने तथा परामर्श देने के लिए राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन करे। उसके बाद में राज्य सलाहकार परिषद के बताया गया कि राज्य सलाह सरकारें इस अधिनियम को प्रभावी ढंग से लागू करने तथा परामर्श देने के लिए राज्य सरकार जो है वो क्या करेंगी, तो राज्य सलाहकार परिषद का गठन करेंगी। आगे बात समझ में, राष्ट्रीय में तो राष्ट्रीय सलाहकार परिषद, राज्य में तो फिर राज्य सलाहकार परिषदों का गठन होगा। ठीक है, अब देखो इसी तरीके से कुछ थर्टी थ्री बातें हैं जो हम आपको अभी बता रहे हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इतनी बातों में से अगर आपने आधी बातें भी याद रख ली तो समझ लो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पढ़ाना सफल हो गया। क्या शिक्षा ये तो पढ़ने में मजा आ रहा है ना, सही सही बताओ एक बार, अगर मजा आ रहा है तो फटाफट से लाइक कर दो और सुनो कमेंट सेक्शन किए बिना नहीं जाना कमेंट कि मजा आया कि नहीं आज की क्लास में। क्यों? क्योंकि ये मत सोचो कि हम इसको पढ़ रहे हैं कि भाई मैम शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पढ़ाने लाओ, ये भी लिख लें वो भी लिख लें वो भी लिख लें, नहीं, सिर्फ सुनो मेरी बातों को, अलग आनंद आएगा। क्यों? क्योंकि एक नई नई बातें पता चल रही हैं आपको, न्यू न्यू चीज़ें जानने को मिल रही हैं, न्यू न्यू चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। यू आर अ टीचर, तो टीचर से संबंधित बातें पता चल रही हैं, बच्चों से संबंधित, है ना, तो बहुत मज़ा आ रहा होगा ना पढ़ने में। हम्म।
अब देखो, शिक्षकों की रिक्तियों को भरा जाना कि राज्य सरकार और स्थानीय अधिकारी या सुनिश्चित करेंगे कि विद्यालय में शिक्षक के रिक्त पद कुल स्वीकृति पद संख्या के दस प्रतिशत से अधिक नहीं होंगे, है ना। अनुसूची को संशोधन करने की शक्ति, केंद्र सरकार अधिसूचना द्वारा किसी मानक को अनुसूची में परिवर्तन या उसका लोप करके उसका संशोधन कर सकेगी। विद्यालय पूर्व शिक्षा के लिए व्यवस्था करना, यानी तीन वर्ष से ऊपर की आयु के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा के लिए तैयार करने में जन्म से छः वर्ष तक के बालकों के लिए आरंभिक यानी बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा के लिए राज्य सरकारों एवं स्थानीय प्राधिकारी आवश्यक व्यवस्था करेंगी। फिर सद्भाव पूर्वक की गई कार्यवाही के लिए संरक्षण, यानी इस अधिनियम अथवा इससे संबंधित बनाए गए नियमों और आदेशों के पालन में सरकार, आयोग, स्थानीय प्राधिकारी, स्कूल प्रबंधन समिति या अधिनियम से जुड़े किसी व्यक्ति द्वारा सच्चे विश्वास के साथ किए गए कार्य पर कोई मुकदमा या विवाद की प्रक्रिया नहीं चला सकते हैं। फिर अभियोजन के लिए पूर्व मंजूरी, यानी अधिनियम का पालन न करने पर, सुन लो बेटा, अगर तुमने बच्चों की कर दी पिटाई, क्या कर दी पिटाई, है ना, मान लीजिए, तो आपके ऊपर क्या लग सकती है धार, अधिनियम का पालन ना करने पर धारा तेरह, धारा अट्ठारह एवं धारा उन्नीस के अधीन दंडनीय अपराधों के लिए कोई भी अभियोजन सरकार या निर्दिष्ट अधिकारी के पूर्व मंजूरी के बिना संस्थित नहीं किया जाएगी। अब देखो विद्यालय विकास योजना क्या है कि सभी सहायता प्राप्त विद्यालय प्रबंध समिति का गठन करेंगे जिसमें जनप्रतिनिधि, अभिभावक और शिक्षक होंगे। यह समिति विद्यालय भी विद्यालय की शिक्षा व्यवस्था की देख रेख के साथ ही विद्यालय के विकास के लिए योजना भी तैयार करेगी, जिससे बालकों को सफल एवं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त हो सके और उनका सर्वांगीण विकास हो सके, है ना। फिर देखो प्रांतीय सरकार को नियम बनाने की शक्ति, राज्य सरकारों को अधिनियम के उपबंधों के कार्य कार्यान्वयन के लिए नियम, उपनियम एवं अधिसूचना बना सकते हैं तथा उसकी निगरानी के लिए भी प्रबंध कर सकते हैं। कुल मिला के सब पहले तो आपको हम अब सुनो बात को, लास्ट वन क्या है कि शिक्षा के अधिकार की निगरानी एवं शिक्षा, क्या कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत बाल अधिकार संरक्षण आयोग समय समय पर विद्यालय जाकर इस बात की देखभाल एवं परीक्षण करेगा कि बालकों को उनके अधिकार प्राप्त हो रहे हैं या नहीं, तथा उन्हें जो शिक्षा दी जा रही है उसका उन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। जैसे पता चले आपकी जॉब लग गई, आप कर रहे हो आराम से मक्कारी पूरी तरीके से है, केवल सरकार की सैलरी पे डिपेंडेंट हो, और उसके बाद में बढ़िया बच्चों से कह रहे हो मैं कोचिंग सेंटर चलाता हूँ फलाने नाम से आ जाना पढ़ने है, ये सब चीज़ें अगर आप करोगे तो फिर लंका लगनी निश्चित है। और जो भी चीज़ें बच्चों के लिए बनाई हैं अगर उनमें कुछ भी घपला हुआ तो या कुछ भी गोलमोल हुआ तो वो उसके लिए क्या है, अलग अलग प्रकार के आयोग बने हुए हैं, अलग अलग प्रकार से परीक्षण होते हैं। किसी भी समय बाल अधिकार संरक्षण आयोग समय समय पर आके चेकिंग कर सकते हैं, है ना। तो इसके अतिरिक्त बाल संरक्षण आयोग निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के संबंध में प्राप्त शिकायतों की जांच करेगा। इस अधिनियम के अंतर्गत केंद्र राज्य सरकार को राज्य स्थानीय अधिकारियों को एवं स्थानीय अधिकारी प्रबंध समिति को समय समय पर अधिनियम को पूर्ण करने संबंधी निर्देश देंगे। राज्य सरकारें अधिनियम के कार्यान्वयन कार्यान्वयन के नियम बना सकती हैं। आगे बात समझ में? तो ये था हमारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। एक बार बताओ, आज ये सब चीज़ें ये मत सोचो पढ़ा है, ये सोचो कि जानकारी मिली है हमको, हमको ये जानकारी नहीं थी और आज इस वीडियो को देख के, इस क्लास को देख करके हमको ये जानकारी मिली। तो कैसा फील हो रहा है ये फटाफट से कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना कि हाँ मैम कुछ न्यू न्यू सीखने को मिला, आज आपने कुछ अल्टीमेट बातें बताई हैं जो सच में बहुत उपयोगी हैं हम लोगों के आने वाले जीवन के लिए, है ना। तो ये सोच के पढ़ो, स्टडी को बोरिंग मत बनाओ और ये सब आपके ऊपर है, ठीक है। तो एक बार आपको क्या करना है, फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, है ना, और उसके बाद में क्या करोगे, लाइक करने के बाद में कमेंट ज़रूर कर देना, है ना। तो लाइक और कमेंट के बिना नहीं जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। रोज़ शाम चार बजे और शाम छः बजे आपकी क्लास होती है, है ना। और इसी के साथ में करेंगे सेशन को एंड। एक बार फटाफट से लिख दो अपनों के लिए। तो हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in the next class, okay.